नमस्कार दोस्तों, मैं रूपेश कुमार और आप देख रहे हैं BOL BULBUL। आज हम 10 एमसीक्यू डिस्कस करेंगे Space Science के बारे में, Indian Space Science के बारे में आज हम 10 एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन है, ISRO was established in which year? ISRO का गठन कब हुआ था? ऑप्शन में क्या है देखिए, 15 August 1949, option B 15 August 1969, option C 15 August 1972, या जो लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई भी नहीं। तो लास्ट जो ऑप्शन है वो तो नहीं होगा, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा हमारा 15 August 1969 को ISRO का गठन हुआ था। तो जान लेते हैं ISRO का फुल फॉर्म क्या है। ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the full form of ISRO? Option में क्या है? Option A Indian Scholar Research Organization, option B Indian Space Research Organization, option C Indian Station Research Organization, या option D none of the above. तो ISRO का फुल फॉर्म है Indian Space Research Organization. ये ऑर्गेनाइजेशन 1969 अगस्त 15 को ये ऑर्गेनाइजेशन का स्थापना हुआ था। और तो चलते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। Who is the first chairman of ISRO? तो ISRO का गठन तो हो गया, लेकिन उन उसका फर्स्ट चेयरमैन का नाम क्या है? ऑप्शन में क्या है? Mylswamy Annadurai, Vikram Sarabhai, Satish Dhawan, या option D doctor A P J Abdul Kalam. तो इनमें से राइट आंसर है Vikram Sarabhai. राइट आंसर है यहाँ पे first chairman of ISRO Vikram Sarabhai. Satish Dhawan के नाम पे स्पेस स्टेशन है। डॉक्टर अब्दुल कलाम जो हमारा देश का मिसाइल मैन कहा जाता है उनको, हमारा देश का प्रेसिडेंट भी थे, और उनके नाम पे उड़ीसा का किनारे एक आइलैंड होता है, उसका नाम को रखा गया है Abdul Kalam island. Question number 4, where is the headquarter of ISRO? तो ISRO का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ऑप्शन में क्या है? Chennai, Mumbai, Bengaluru या Chandipur. Chandipur उड़ीसा में है। तो यहाँ पे राइट आंसर है ISRO का हेडक्वार्टर जो है वो है Bengaluru में उसका हेडक्वार्टर मौजूद है। तो दोस्तों, अगर आपको ये हमारा चैनल अच्छा लग रहा है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है, तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हो सके तो इसको बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट भी कीजिए, ताकि हमारा हौसला बुलंद हो सके। तो चलते हैं आज का अगला क्वेश्चन की तरफ। Which was the first satellite built by ISRO? ISRO का बनाया गया पहला satelite का नाम क्या है?
ऑप्शन में क्या है? Kalpana-1, option B Bhaskara, option C Aryabhata, option D Rohini. Generally ये जितना सारा नाम आपको दिखाई दे रहा है ये सब एक एक एस्ट्रोलॉजर का नाम है। कल्पना चावला के नाम पे Kalpana-1, और हमारा जो फेमस मैथमेटिशियन थे भास्कर एंड आर्यभट्ट, उनके नाम पे भी इंडिया ने satelite बनाया है। रोहिणी नक्षत्र के नाम पे भी एक satelite बनाया गया है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आर्यभट्ट। ISRO का बनाया गया पहला satelite का नाम है Aryabhata. Question number 6, which one is India's first satellite exclusively used for educational purpose? Educational purpose के लिए कौन सा satelite को यूज किया गया है इंडिया में पहली बार? ऑप्शन में क्या है? NISAR, option B EDUSAT, option C INSAT four C R या option D I R S one A. तो जैसा कि EDUSAT, ऑप्शन बी EDUSAT नाम से ही पता चल रहा है कि ये वाला educational purpose के लिए ये satelite बनाया गया होगा। तो सही गेस किया आपने, राइट आंसर भी EDUSAT है। INSAT फोर सी आर, INSAT यानी Indian national satelite system. Basically ये satelite से आप लोग जो टेली कम्युनिकेशन कर रहे हैं, आप जो satelite चैनल सब देख रहे हैं, केबल नेटवर्क देख रहे हैं, ये सब INSAT की वजह से हो रहा है। लास्ट वाला ऑप्शन है I R S. I R S यानी रिमोट सेंसिंग satelite. तो चलते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। The experimental satellite S R O S S abbreviation means. S R O S S जो satelite यूज हुआ है उसका फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन में क्या है देखिए, stretched Rohini satellite series, space Rohini satellite series, super Rohini satellite series या उनमें से कोई भी नहीं। तो इनमें से कोई भी नहीं, ये तो नहीं होगा। तो एस आर ओ एस एस का मतलब है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, स्ट्रेच रोहिणी satelite सीरीज यानी। चलते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। Which of these following launch vehicles is not used for space mission by ISRO? इनमें से कौन सा वाला लॉन्च व्हीकल अभी तक ISRO के द्वारा यूज नहीं किया गया है? ऑप्शन ए में क्या है? पोलर satelite लॉन्च व्हीकल यानी P S L V, option B augmented satellite launch vehicle यानी A S L V, option C geo synchronous satellite launch vehicle यानी जी एस एल वी, या लास्ट जो ऑप्शन है सैक्रामेंटो इंजन टीडी। आपने P S L V, A S L V, G S L V का नाम सुना है, लेकिन अभी तक आपने सैक्रामेंटो इंजन टीडी का नाम हमने इंडिया में नहीं सुना है। तो इसलिए यहाँ पे जो लास्ट वाला ऑप्शन है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यानी ISRO अभी तक सैक्रामेंटो इंजन टीडी का यूज नहीं किया है। Question number nine, the Chandrayaan two mission rover is called dash. Chandrayaan two का रोवर का नाम क्या है? तो पहले मैं आपको समझा देता हूँ रोवर किसे कहते हैं। दोस्तों जनरली ये जो chandrayaan 2 ये कैसे काम, ये तो मिशन फेलियर हो गया, लेकिन अगर ये मिशन सक्सेस होता तो आज तक भी ये काम कर रहा होता। तो इसका जो मेनली तीन मॉड्यूल होते हैं, chandrayaan 2 का जो तीन मॉड्यूल था उसमें एक था ऑर्बिटरी, यानी रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा chandrayaan 2 को। तो इसका पहला जो मॉड्यूल आएगा वो आएगा ऑर्बिटरी, यानी ये मून के चारों तरफ ये घूमता रहेगा ऑर्बिटरी, फर्स्ट वाला जो मॉड्यूल। और फिर इस ऑर्बिटर से निकलेगा एक लैंडर जो मून के सरफेस पे आके गिरेगा, उसका नाम था विक्रम लैंडर। फिर वो गिरने के बाद उसमें से लैंडर में से एक रोवर निकलेगा, रोवर यानी एक रोबोट निकलेगा, उसी रोबोट का नाम क्या था, जो कि ये मिशन फेलियर हो गया। वो जो लैंडर था, लैंडर सही तरीके से लैंड नहीं कर पाया, मून के सरफेस पर, मून के सरफेस के ऊपर सही तरीके से लैंडिंग नहीं कर पाया और फिर, फिर ये मिशन फेलियर हो गया। 90% तक सक्सेस रहा, 10% में ये फेलियर हो गया। तो वो जो लैंड करने वाला था लैंडर, उसका नाम था विक्रम लैंडर, और उसमें से जो रोवर निकलता उसका नाम है Pragyan rover. Option A is right answer, Pragyan rover is right answer. तो आज का last question, Chandrayaan 3 is a robotic space mission concept by ISRO and dash. Chandrayaan 2 तो फेलियर हो गया, लेकिन इसके बाद और एक मिशन आ रहा है, उसका नाम है chandrayaan 3, और ये कंप्लीट रोबोटिक मिशन है by the concept of ISRO and which organisation. ISRO के साथ और एक ऑर्गेनाइजेशन इसमें काम कर रहा है, उसी ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है? ऑप्शन में क्या है देखिए, nasa, jaxa, ESA, option D, option D Roscosmos. तो nasa यूएसए का स्पेस एजेंसी का नाम है nasa, jaxa है जापान का स्पेस एजेंसी का नाम है jaxa, ESA European space agency ESA, and option D Roscosmos है रसिया का स्पेस एजेंसी का नाम।
तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा chandrayaan 3, जो एक जॉइंट मिशन में काम होगा, रोबोटिक स्पेस मिशन होगा। ये ISRO एंड जापान का स्पेस एजेंसी jaxa मिलके ये काम करेंगे। तो दोस्तों मेरे साथ अंत तक रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.